हेलो बच्चों, मैं sunita bairwa, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे class 12 कक्षा 12 का विषय political science और political science का चैप्टर दो, अध्याय दो, जिसका नाम है the end of bipolarity, यानी कि दो ध्रुवीयता का अंत। पिछली क्लास में हमने देखा था कि बच्चों, शीत युद्ध के बाद विश्व किस प्रकार दो दो ध्रुवों में या दो खेमों में बट गया था और इस पार्ट में हम देखेंगे कि दो ध्रुवीयता का अंत, दो खेमों का अंत किस प्रकार हुआ। बर्लिन की दीवार, तो बर्लिन की दीवार क्या थी? शीत युद्ध के बाद विश्व दो खेमों में बट गया था। पहला था ईस्ट यानी कि पूर्वी खेमा और वेस्ट यानी कि पश्चिमी खेमा। तो जो ईस्ट था, जो पूर्वी खेमा था, वो किसके हिस्से में आ गया? सोवियत संघ के हिस्से में आ गया। और जो पश्चिमी खेमा था वो किसके हिस्से में चला गया? अमेरिका के हिस्से में चला गया। और इसका, इन दोनों खेमों का विभाजन किसने किया? बर्लिन की दीवार ने किया किया। बर्लिन की दीवार ने इनका विभाजन किया। अब ये जो बर्लिन की दीवार है वहां से कहाँ पर से खींची गई थी? जर्मनी से खींची गई थी। और जर्मन जर्मनी की एक राजधानी जिसका नाम था बर्लिन, जिसका नाम क्या है? बर्लिन है। तो बर्लिन के ऊपर से दीवार खींची गई और इस दीवार ने क्या किया, मतलब विश्व का विभाजन तो किया ही, विश्व को विश्व को दो खेमों में, दो ध्रुवों में तो बांटा ही, साथ ही क्या हुआ, इसने जर्मनी का भी विभाजन कर दिया। और जर्मनी के पूर्वी हिस्से पे पूर्वी हिस्से पे क्या हुआ, सोवियत संघ का प्रभाव हो गया और है ना, ये सोवियत संघ के प्रभाव में आ गया पूर्वी हिस्सा, और पश्चिमी हिस्सा किसके प्रभाव में आ गया? अमेरिका के प्रभाव में आ गया। और 28 सालों के बाद में जर्मन 28 सालों के बाद में क्या हुआ, जनता ने इस दीवार को गिराया और उसी के साथ जर्मनी का एकीकरण भी शुरू हुआ। बर्लिन की दीवार, बर्लिन की दीवार का निर्माण कब हुआ था? 1961, यानी कि इसका निर्माण 1961 में हुआ था। लंबाई, इसकी लंबाई कितनी थी? 150 किलोमीटर थी। जनता ने इसे गिराया 9 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को जनता ने इसे गिराया। इसे किसके द्वारा गिराया गया था? जनता के द्वारा गिराया गया। विभाजन, पश्चिमी बर्लिन से पूर्वी बर्लिन का विभाजन। यह दीवार कब तक रही थी? 28 सालों तक यह दीवार रही थी और इसे जनता के द्वारा गिराया गया था।
जनता ने ही खुद गिरा दिया था। इस चित्र में हम देख सकते हैं कि किस प्रकार बर्लिन की दीवार है और किस प्रकार ये बनी हुई है। बर्लिन की दीवार है, इसने जर्मनी को कितने हिस्सों में बांट दिया था? दो दो हिस्सों में बांट दिया था। बर, जैसे ही बर्लिन की दीवार गिर गिराई गई जनता के द्वारा, उसके बाद में जर्मनी का एकीकरण शुरू हुआ। इसको जनता ने गिराया था और जनता ने इसको किस प्रकार गिराया था कि इस दीवार में पहले एक छेद कर दिया, आपस में लोग इधर उधर जाने लगे और फिर इस दीवार को पूरी तरीके से गिरा दिया। नीचे के चित्र में हम देख सकते हैं कि किस प्रकार बर्लिन की दीवार बनाई गई है और किस प्रकार ये स्थापित है।
सोवियत प्रणाली 1917 में रूस में समाजवादी क्रांति हुई। इसमें पूंजीवाद का विरोध किया गया। साम्यवाद क्या होता है? साम्यवाद होता है जिसमें जिस राज्य में सरकार का आधिपत्य हो, यानी कि जिस राज्य में सर, उत्पादन के साधनों पर सरकार का आधिपत्य हो। और पूंजीवाद में क्या होता है कि जिस राज्य में उत्पादन के साधनों पर निजी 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 या प्राइवेट निजी या प्राइवेट लोगों का आधिपत्य या स्वामित्व हो। इसमें साम्यवाद के आदर्शों को अपनाने की तरफदारी की गई और जो समाजवादी क्रांति हुई रूस में, उसमें साम्यवाद के आदर्शों को अपनाने की तरफदारी की गई। निजी संपत्ति का विरोध हुआ, यानी कि पूंजीवाद का विरोध हुआ। 1917 में रूस की क्रांति के बाद यूएसएसआर अस्तित्व में आया। USSR Union of Soviet Socialist Republic, Samajwadi Soviet गणराज्य। सोवियत संघ पंद्रह गणराज्यों को मिला मिलाकर बनाया गया था। सोवियत संघ में एक ही पार्टी का शासन था, कम्युनिस्ट पार्टी। बच्चों ये ये जो विभाजन था वो किस किस के बीच में था? सोवियत संघ और अमेरिका के बीच में विभाजन था, जिसका विभाजन किसने किया था? बर्लिन की दीवार ने। तो जो सोवियत संघ था वहां पर किसका शासन था? समाजवादियों का शासन था, और अमेरिका में पूंजीवादियों का शासन था। तो ये दीवार किसको बांटती थी? सोवियत संघ को और अमेरिका को, पूंजीवादियों को और समाजवादियों को। तो जो समा जो सोवियत संघ था उसमें एक ही पार्टी का शासन था, यानी इस, अगर समाजवाद का शासन होता है तो राज्य पर किसका शासन होता है? सरकार का। सरकार का ही वहां पर स्वामित्व होता है। तो सोवियत संघ में एक ही पार्टी का शासन था जिसका नाम था कम्युनिस्ट पार्टी। बर्लिन की दीवार पूंजीवादी और साम्यवादी दुनिया के बीच विभाजन की प्रतीक थी। मतलब जो बर्लिन की दीवार थी वो किस किस को बांटती थी? सोवियत संघ को और अमेरिका को, और पूंजीवादी और साम्यवादी को, क्योंकि संयुक्त राज्य अमेरिका है उसमें पूंजीवादी पूंजीवाद का शासन था, और साम्य और सोवियत संघ में किसका था? साम्यवाद का शासन था। तो ये दोनों दुनिया, पूंजीवाद और साम्यवादी दोनों दुनिया के बीच दुनिया के बीच विभाजन का विभाजन की प्रतीक थी। जब बर्लिन की दीवार गिराई गई तो दूसरी दुनिया का पतन हो गया, यानी कि जब बर्लिन की दीवार गिराई गई और जब जर्मनी का एकीकरण हुआ तो क्या हुआ? जो दूसरी दुनिया थी, जो सोवियत संघ था, उसका पतन हो गया, यानी उसका विघटन हो गया, वह खत्म हो गया। पूंजीवादी दुनिया अमेरिका और साम्यवादी दुनिया सोवियत संघ। दूसरी दुनिया का अर्थ, दूसरे विश्व युद्ध के बाद पूर्वी यूरोप के देश सोवियत संघ के अंकुश में आ गए थे। इन्हें दूसरी दुनिया के देश कहा जाता है। दूसरे विश्व युद्ध के बाद क्या हुआ? जो पूर्वी यूरोप के विश्व दो खेमों में बट गया था, पूर्वी खेमा और पश्चिमी खेमा। तो पूर्वी खेमा किसके हिस्से में आया? सोवियत संघ के हिस्से में। तो सोवियत संघ के हिस्से में जो देश आए थे उन्हें दूसरी दुनिया के देश कहा जाता है।
सोवियत संघ की मुख्य विशेषताएं बताओ। विश्व की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था, और जो सोवियत संघ है, जो संघ है वो दूसरी विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था, यानी कि उस अमेरिका, अगर अमेरिका को छोड़ दिया जाए तो उसके उसके बराबर में कोई भी बड़ी उसके समान अर्थव्यवस्था नहीं थी उस समय। तो अमेरिका को अगर छोड़ दिया जाए तो वह उससे कोई भी टकरा नहीं सकती थी, वह भी एक महाशक्ति थी, इसलिए यह विश्व की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है थी। उन्नत संचार प्रणाली, और सोवियत संघ में क्या था? उन्नत संचार की प्रणालियां थी। विकसित देश था तो वहां पर उन्नत संचार की प्रणालियां होना वाजिब बात है, तो वहां पर क्या थी? उन्नत संचार की प्रणालियां थी उस वक्त पर। विशाल ऊर्जा संसाधन, और उस देश मतलब सोवियत संघ में क्या हुआ, किसी भी प्रकार की ऊर्जा का उत्पादन में अपने देश में खुद कर सकते थे। उन्नत घरेलू उपभोक्ता उद्योग, और वह पिन से लेकर पेन का उत्पादन मतलब उस सोवियत संघ में ही होता था, तो लोगों को परेशानी नहीं होती। घरेलू उद्योग काफ़ी उन्नत था और घर मतलब उद्योग विकसित विकसित होने लगे थे, घरेलू उद्योगों का को भी महत्व दिया जा रहा था, तो लोग अपनी ज़रूरत के सामान अपने देश में उत्पादन किया करते थे और उनका उपभोग किया करते थे। आगा आवागमन की अच्छी सुविधा, यानी कि जो परिवहन की सुविधा है वो अच्छी थी। एक देश से दूसरे देश में आ, वस्तुओं का आयात निर्यात करना आसान था। आवागमन यानी कि परिवहन की सुविधा अच्छी थी। राज्य का स्वामित्व और सरकार का शासन था, समा, समा, साम्यवाद का शासन था। मिखाइल गोर्बाचेव उन्नीस सौ पिचासी में कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव बने। जैसा कि हमने देखा कि सोवियत संघ में एक ही पार्टी का शासन था जिसका नाम था कम्युनिस्ट पार्टी, और उसके उन्नीस सौ पिचासी में कौन महासचिव बने? मिखाइल गोर्बाचेव बने। इन्होंने पिछड़ते सोवियत संघ में सुधार लाने का प्रयास किया, पश्चिमी देशों से संबंध सुधारने का प्रयास किया, लोकतांत्रिक रूप रूप देने का प्रयास किया। पश्चिमी देशों से सुधार संबंध यानी कि जो अमेरिका के हिस्से में जो पश्चिमी खेमे के जो देश थे उनसे संबंध सुधारने का प्रयास भी इन्होंने किया। गोर्बाचेव ने देश के अंदर आर्थिक राजनीतिक सुधारों और लोकतांत्रिकरण की नीति चलाई। गोर्बाचेव की सुधारों की नीति ज्यादा कामयाब नहीं हो पाई, मतलब गोर गोर्बाचेव है अपने काम में नाकाम रहे। उन्होंने बहुत सुधार करने की कोशिश की, लोकतांत्रिकरण की नीति भी चलाई, लेकिन वह कामयाब नहीं हो सके। सोवियत संघ के विघटन की घोषणा, यानी कि विघटन यानी कि पतन की घोषणा, उसके खत्म होने की घोषणा। उन्नीस सौ इक्यानवे में दिसंबर में सोवियत संघ के तीन बड़े गणराज्य रूस, यूक्रेन और बेलारूस ने सोवियत संघ के विघटन की घोषणा करी। यानी कि जो सोवियत संघ के तीन बड़े गणराज्य थे, रूस, यूक्रेन, बेलारूस, उसी ने उसके पतन की घोषणा करी, विघटन की घोषणा की उन्नीस सौ इक्यानवे में दिसंबर में।
स्वतंत्र राष्ट्रों का राष्ट्रकुल बना, सोवियत संघ का उत्तराधिकारी रूस बना, सुरक्षा परिषद ने रूस को स्थायी सदस्य माना और सोवियत संघ अब खत्म हो चुका था। यानी कि उन्नीस सौ इक्यानवे में दिसंबर में सोवियत संघ तो खत्म हो गया, उसका पतन हो गया और उसका उत्तराधिकारी किसे बनाया गया? रूस को बनाया गया। सोवियत संघ का विघटन के क्या कारण थे? राजनीतिक आर्थिक संस्थानों में, संस्थाओं में कमजोरी। जो सोवियत संघ में जो थे राजनीतिक आर्थिक जो संस्थाएं थी वह कमजोर थी। जैसा कि हमने देखा कि सोवियत संघ में एक ही पार्टी का, कम्युनिस्ट पार्टी का शासन था, तो राजनीतिक आर्थिक जो संस्थाएं थी वह भी कमजोर थी, यानी राजनीतिक स्थिति अच्छी नहीं थी। संसाधनों का दुरुपयोग, और जैसे कि हमने देखा कि साम्यवाद का शासन था, सब कुछ सरकार के हाथ में था, जनता को कुछ भी करने की अनुमति नहीं थी, या या हम देख लेते हैं कि सीमित कार्य करने की अनुमति थी, सीमित प्रकार से जनता संसाधनों का उपयोग कर पाती थी। तो सोवियत संघ के विघटन के क्या कारण थे कि संसाधनों का दुरुपयोग, कि सोवियत संघ में क्या था, संसाधनों का अच्छी तरह अच्छी प्रकार से या सही प्रकार से संसाधनों का उपयोग या आवंटन नहीं हो रहा था, उनका दुरुपयोग किया जा रहा था। कम्युनिस्ट पार्टी का बुरा शासन, और हमने देखा कि साम्यवाद मतलब सोवियत संघ में क्या साम्यवाद साम्यवादी पार्टी, कम्युनिस्ट पार्टी का बुरा शासन था, यानी एक ही पार्टी का शासन था, तो वह अपनी मनमर्जी के अनुसार शासन कर रहे थे बुरी बुरी प्रकार से, और जन उनका शासन जो था या कम्युनिस्ट पार्टी का जो शासन था वह जनता पर प्रतिकूल प्रभाव डाल रहा था। जनता की इच्छा को पूरा करने में सरकार असमर्थ, और जो सरकार जो कम्युनिस्ट पार्टी जो थी वो जनता की इच्छा को पूरी नहीं कर पा रही थी। जनता को गलत जानकारी की जान, जानकारी की सोवियत संघ विकास कर रहा है, और जनता को गलत जानकारी दी गई कि सोवियत संघ विकास कर रहा है, जबकि सोवियत संघ पिछड़ रहा था। क्या हुआ शीत युद्ध के शीत युद्ध के दौरान क्या हुआ कि जो सोवियत संघ है जो क्या हुआ परमाणु मिसाइलें बनाने में ऐसे कामों में लगा रहा, और उन्होंने ये नहीं सोचा कि जनता पर इसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है, वह अपने काम बनाने में रहे और धीरे धीरे क्या हुआ कि वह पिछड़ते चले गए। वह परमाणु मिसाइलें बना बनाने के चक्कर में और बॉम्ब बनाने के चक्कर में क्या हुआ, उनकी परमाणु मिसाइलें उनकी संख्या तो बढ़ती गई, लेकिन जो जनता है उसका विकास थम गया और उन पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा और वह पिछड़ता चले गए। कम्युनिस्ट पार्टी के नेताओं को विशेष अधिकार, और सोवियत संघ में क्या एक ही एकमात्र पार्टी का शासन, कम्युनिस्ट पार्टी का शासन था, तो उन पार्टी के जो नेता थे उनको विशेष अधिकार थे, वह अपने मर्जी से अपना शासन चला रहे थे। सोवियत संघ के विघटन के परिणाम, कि सोवियत संघ के विघटन से पतन से क्या हुआ और उनसे क्या परिणाम मिले। शीत युद्ध की समाप्ति, शीत युद्ध की समाप्ति हो गई। जैसा कि हमने देखा कि दो महाशक्तियों के बीच में शीत युद्ध होता है, तो जब एक महाशक्ति सोवियत संघ उसका पतन हो गया, वह खत्म हो गई, तो शीत युद्ध की समाप्ति हो गई, यानी कि अमेरिका ही एकमात्र शक्ति बचा, तो शीत युद्ध की समाप्ति तो होनी ही थी। दूसरी दुनिया का पतन, यानी कि जो दूसरी दुनिया थी सोवियत, जो दूसरी दुनिया जो थी सोवियत संघ, उसका पतन हो गया, यानी कि वह खत्म हो गई। हथियारों की होड़ की समाप्ति, और हमने देखा कि शीत युद्ध के शीत युद्ध के दौरान क्या हुआ, हथियारों की होड़ लगी हुई थी।
सोवियत संघ भी हथियार बनाने पे तुला हुआ था और अमेरिका भी तुला हुआ था। तो जैसे ही सोवियत संघ का विघटन हुआ तो हथियारों की होड़ समाप्त हो गई, क्योंकि अमेरिका के विपक्ष में या उससे लड़ने के लिए महाशक्ति बचा ही नहीं। सोवियत संघ संघ जो था उसका तो पतन हो गया, तो हथियारों की होड़ की भी समाप्ति हो गई। अमेरिका एकमात्र महाशक्ति बचा और अमेरिका एकमात्र बड़ी या महाशक्ति बचा। नए देशों का उदय हुआ और कई नए छोटे छोटे जो देश थे जो आ, जो पूर्वी खेमे के स्वामित्व में आते थे, उनके अधिकार में आते थे, उन उन नए देशों का उदय हुआ। विचारधाराओं की लड़ाई खत्म हुई और जो समाजवादी और पूंजीवादी विचारधाराओं की जो लड़ाई चल रही थी दोनों महाशक्तियों के बीच में, वह सोवियत संघ के यानी साम्यवादी विचारधारा खत्म होने के बाद में जो विचारधाराओं की जो लड़ाई चल रही थी वो भी खत्म हो गई। हमने देखा कि अमेरिका में पूंजीवादी विचारधारा थी और विचारधारा है और सोवियत संघ में साम्यवादी विचारधारा थी। तो जब सोवियत संघ खत्म हो गया तो दोनों विचारधाराओं की लड़ाई भी खत्म हो गई। शॉक थेरेपी को अपनाया गया। शॉक थेरेपी क्या होती है बच्चों कि जब है ना साम्यवादी साम्यवाद साम्यवादी विचारधारा को छोड़कर पूंजीवादी विचारधारा को अपनाया जाता है तो उसे शॉक थेरेपी कहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संस्थानों का महत्व बढ़ा और हमने देखा कि जिस प्रकार जिस प्रकार उसका मतलब दूसरे दूसरी दुनिया का पतन हो गया था, दूसरी दुनिया खत्म हो गई थी, तो एकमात्र महाशक्ति बचा तो अमेरिका ने भी अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संस्थानों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और उनका महत्व बढ़ा। मध्य एशिया मध्य एशिया के कई देशों में संविधान बहुत हड़बड़ी में बनाया गया। कुछ देशों में राष्ट्रपति को बहुत ज़्यादा शक्ति दी गई। मतलब मध्य एशिया के जो कई देश थे उनमें हड़बड़ी में संविधान बनाया गया और उससे क्या हुआ, राष्ट्रपति को बहुत सारे बहुत सारी शक्तियां दे दी गई। तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपतियों ने पहले दस वर्षों के लिए अपने आप को राष्ट्रपति बना लिया और तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपति ने क्या किया कि अपने आप को दस सालों के लिए राष्ट्रपति बना लिया और उसके बाद समय सीमा अगले दस वर्षों के लिए बढ़ा दी और अगले और समय सीमा क्या हुई, मतलब उसकी अवधि दस वर्षों के लिए और बढ़ा दी। मतलब पहले अपने आप को दस वर्ष के लिए राष्ट्रपति बना लिया और उसके बाद में क्या हुआ, दस वर्षों के लिए उसकी समय सीमा और बढ़ा दी। रूस तथा अन्य देश जो कभी सोवियत संघ में शामिल हुआ करते थे, इन्होंने लगभग दस साल बाद यानी कि 2000 में दोबारा खड़ा होना शुरू कर दिया। अर्थव्यवस्था में विकास के क्या कारण थे? खनिज तेल, प्राकृतिक गैस, धातु और प्राकृतिक संसाधनों का निर्यात किया। बाकी देश को अपने यहाँ से पाइपलाइन गुजरने का लाभ मिला ला, मिल, लाभ मिला इन्हें किराया मिला। क्या होता है कि जैसे दो देश है वो अपने में व्यापार करना चाहते हैं, एक देश ये है, एक देश ये है। आप उनके बीच से व्यापार करने के लिए जैसे तेल का व्यापार करेंगे तो पाइपलाइन गुजरेगी, तो इन दोनों को तो लाभ होगा ही। बीच में क्या होगा, ये ये पाइपलाइन जिन जिन देशों से गुजरेगी होकर, ये जैसे ये छोटा सा देश है, ये छोटा सा देश है, इनसे पाइपलाइन होकर गुजरेगी तो ये जो देश है ना, इनको इनको किराया देना पड़ेगा, तो इन छोटे देशों को भी लाभ होगा इससे।
संघर्ष और तनाव। रूस के दो गणराज्य चेचन्या और दागिना दागिस्तान में हिंसक और अलगाववादी आंदोलन चले। तजा, तजाकिस्तान दस वर्षों तक गृह युद्ध की चपेट में रहा। चेकोस्लोवाकिया शांतिपूर्वक दो भागों में बट गया, पहला था चेक और दूसरा था स्लोवाकिया। तो ये क्या हुआ, दो देशों में शांतिपूर्वक बट गया।